नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आरती गहलोत और आप देख रहे हैं Aaj Tak News 24। आइए नजर डालते हैं आज दिन भर की खास खबरों पर।
सिरोही जिले में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 150वीं जयंती वर्ष और स्वतंत्रता दिवस की 75वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में दांडी यात्रा निकाली गई है। शहर के गांधी पार्क से दांडी यात्रा निकाली, जिसका मार्ग गांधी पार्क, अहिंसा सर्कल, झूपा घाट, सरजावा गेट, कुम्हार वाडा, अम्बेडकर सर्कल, नया बस स्टैंड, जेल रोड से गांधी पार्क रहा है। वहीं दांडी यात्रा के दिवस को आजादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया गया है। गांधी पार्क में जिला कलेक्टर भगवती, जिला पुलिस अधीक्षक हिम्मत अभिलाष टांक, जिला संयोजक गांधी जीवन दर्शन समिति सिरोही राजेन्द्रसिंह सांखला, अतिरिक्त जिला कलेक्टर गीतेश मालवीय, सीएमएचओ डॉक्टर राजेश कुमार, मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी अमर सिंह देवड़ा, उपखंड अधिकारी हंसमुख कुमार सहित जिले के सभी विभागों के विभागाध्यक्ष, शासन और प्रशासन के लोग, गणमान्य नागरिक और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने रैली निकाली है। वहीं दांडी यात्रा के बाद गांधी पार्क में गांधी जी की प्रतिमा पर पुष्पहार पहनाकर सभी ने पुष्प चढ़ाए हैं। आयोजित सभा समारोह में अतिरिक्त जिला कलेक्टर गीतेश मालवीय, महाविद्यालय के प्रधानाध्यापक डॉक्टर ज्ञान विकास मिश्रा, डॉक्टर नवनीत, जिला कलेक्टर भगवती प्रसाद ने गांधी दर्शन, गांधी जी के आजादी के योगदान पर प्रकाश डाला है। सिरोही से हितेश कुमार जोशी की रिपोर्ट। सिरोही राजकीय बालिका उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सिरोही के राजस्थान सरकार के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अपील को अपील को सभी बालिकाओं में वितरित किया गया है। विद्यालय के संस्था प्रधान हीरा खत्री और व्यवस्था सहयोगी गोपाल सिंह राव के अनुसार विद्यालय की सभी बालिकाओं को गाइडलाइन हीरा खत्री के मार्गदर्शन में पैम्पलेट वितरित कर पुराना गाइडलाइन की पालन करने की अपील की है। वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री की भावना के अनुसार कोरोना से जंग जीती हुई है, वह जंग कहीं हार न जाए, इसीलिए हर जरूरी सावधानी अपनाए। कोरोना अभी गया नहीं है, सभी सावधान रहे, मास्क पहने, हाथ धोने और दो गज की दूरी रहने का पालन करें। मुख्यमंत्री की भावना के अनुसार कार्यक्रम प्रभारी गोपाल सिंह राव ने बताया कि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है। देश के कुछ राज्यों जैसे महाराष्ट्र, केरल, पंजाब, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात में कोरोना तेजी से फैल रहा है। छोटी सी लापरवाही हमारे लिए संकट पैदा कर सकती है। कोरोना की वैक्सीन आ गई है पर खतरा अभी टला नहीं है। यूनाइटेड किंगडम, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका से कोरोना का नया स्ट्रेन भी सामने आया है। जब तक कोरोना की चेन पूरी तरह टूटेगी नहीं, तब तक खतरा बरकरार रहेगा। सिरोही से हितेश कुमार जोशी की रिपोर्ट।
फिलहाल खबरों में इतना ही। आगे की और खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे Aaj Tak 24 News.